पूरु जनम की धारा नाम की ब्रामनी जिसके हाँ कोई संतान नहीं थी भगवान नायन कोई पूत्र मानती थी एक दिन भगवान नायन आये शंकर पारवती को अपना ब्रिद माता पिता बना लिया एक खेल खेला भगत के साथ भगत की धराकी और इसके पति दोण नाम के वसू थे दोनों पती पत्नी की प्रिक्षा करने के लिए भगवान नायन आये भगवान नायन बन गे युवा पुत्र और पार्वती और भगवान शीव बन गे उनके बुढ़े माता पिता और कावण ले करके तिर्थ यात्रा के लिए चले और पहुँचगे ब्रामनी के घर धरा ब्रामनी के घर पहुँचगे ब्रामन देवता जो दोन थे बिक्षा लेने के लिए गाउं में गए थे यह रूपधारी भगवान नायन बोले माता ये मेरे मुढ़े माता पिता मेरे पास कई दिन से कुछ खाया नहीं रास्ते में कुछ मिला नहीं मैं भी था का मादा आपके हाँ थोड़ा भी स्राम करना चाहतो मेरे माता पिता को भूख लगी तीन दिन से कुछ खाया नहीं कुछ खाया खाने को दे दो वो धरा नाम की ब्रामनी बोली कि बेटा हमारे हाँ कुछ संग्रह है तो कुछ होता नहीं मेरे पती जो लाते हैं उसी को रुसोई बना करके ठाकोजी बोग लगा कर हम दोनों पा लेते हैं इस समय घर में संग्रह में कुछ नहीं मैं क्या आपके लिए बनाऊ रुसोई में बस थोड़ा रुक जाओ मेरे पती बिक्षा लेने गए जो भी लेके आएंगे मैं आपको पुआप भगवान ने खेल किया जिससे कि उनके पती आये ना एक रूप और भगवान ने बना लिया रास्ते में उसके पती को मिले बातों में लगा लिया आने ही नहीं दिया एक प्रहर बीत गया तीन घंटे बीत गया भगवान नायन बोले धरा ब्रामनी से कि माता कोई बात नी हम दूसरे घर चले जाते हैं बिक्षा मांगने ना बेटा मेरे घर से आज तो कोई भूखा नहीं गया बस आते ही होंगे ने जने क्यों नहीं आए इतना समय तो कभी नहीं लगाते नहीं अब हम जा रहे हैं भूखे तुमारे घर से दूसरे के घर में बिक्षा मांग लेंगे अच्छा रुको अभी मैं पास की दुकान से ले आते हूं उधार समाना भोजन कराके भेजोंगे भूखा नहीं भेजोंगे पास की दुकान में बनिया का लड़का बैठा तो दुकान पे ये युवा थी ब्राह्मनी बनिये की दुकान पे बनिया बैठा और बोली की मेरे घर में कुछ नहीं मेहमान आए है पती अब तक आए नी बिख्षा करने गए आ मुझको आटा सिधा समान कुछ दे दो मैं जिससे की इरसोई बना लूँ पूरी बात बताई और मेरे पास इससे में कुछ है नहीं तो कहा कि तुमारे पास सब कुछ मैं अपने अपी चुपता कर दो मुझको चाहिए तुमारा प्यार इशारे से बोला ब्रहम्री ने ध्यानी नहीं दिया बस इतना ध्यान दिया कि इन्होंने स्विकार कर लिया देने के लिए समान उसने तोला समान दे दिया जब पोटली बांद करके लगे चलने उसका हाथ पकड़ लिया कहां जा रही है पहल कि छाती के उपर हाथ धर दिया यह कीमत है इस समान की ओ तो हक्की बक्की रहेगी अब लगा पता कि इसके मन में बुरी भावन आ गए लेकिन घर में अतिथी भूखाना चले जाए तो क्या किया गुड काटने वाली चाकू को उठाया चूरी को उठाया अपनी छाती पे दे म पारा लो इसी से अगर तेरी भूख मिटती हो खूं से लट पद्धरा ब्रामनी रुसोई का समा लेकर जैसे तैसे घर तक पहुंच गई लेकिन चक्कर आने लगे खूं जादा निकल गया था अपने प्राणों की भी प्रवा नहीं की और अपने मन को तन को मैला नहीं होने दिया प्राणों पर आप बनी तो बनी लेकिन मेरे घर से कोई भूखा चलाना जाए इतनी बड़े धर्मात्मा और कहा भगवान नाण से नहीं पहचान पाई कि बालक को ना का कि बेटा मैं तो भोजन बनाने की स्थीति में अब नहीं हूं पतनी का प्राण छूट जाए घर से भूखा ना चले जाना ये रोसोई बनाओ और अपने माता पिता को भोजन कराओ इतना कहती इतनी अधिक खून निकलाया था चक्कर आगे गिरने लगी और जो ही गिरने लगी धर्ती पर नहीं गिर पाई वहीं बालक चत्र बुजरूब में भगवान नायन था देखा चत्र बुजरूप में भगवान नायन खड़े और जो ब्रिद्ध माता पिता थे वह शंकर पारवति की रूम में प्रगट हो गए भगवान नायन ने ब्राम्णिन धना से कहा कि माता आपने मेरे लिए जिस छाती की कुरुबानी की है अगले जन्द में तुम य मेरे रिशी जिनको मेरे चर्णों कभी सुपर्श प्राप्त नहीं होता है और तुम मुझको पूरा गोद में लेकर के लाड़ प्यार करोगी आसे तु मेरी माह और मैं तुमारा पूत्र